हेलो बच्चा लोग, this is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज का हमारा टॉपिक होगा economic importance of honey bees product. ध्यान दीजिएगा, honey bee बहुत से लोगों ने कर दिया है economic importance of honey bee. तो भाई मधुमक्खी का कोई इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस नहीं है, उससे जो प्रोडक्ट होते हैं उसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस हमको पढ़ना होता है। ऐसा थोड़ी ना है कि मधुमक्खी को लाएंगे, उसका हम पीस के सारा कुछ बना के उसी को यूज करेंगे। भाई मधुमक्खी से जितने भी प्रोडक्ट हैं, आई I mean mean, अगर प्रोडक्ट की बात करेंगे तो मधुमक्खी की बॉडी भी होगी तो वो भी उसी में आ जाएगा, लेकिन स्पेशली हम ये नहीं कह सकते कि economic importance of honey bee. तो यह याद रखना कि एग्जाम में भी बहुत से बच्चे पेपर क्वेश्चन पेपर में भी ये गलत कर देते हैं। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जहां पूछा जाता है वो सटाक से लिख देते हैं economic importance of honey bee, ना गलत हो जाएगा बेटा। हमेशा ध्यान देना आप लोग कि economic importance of honey bees product, यहां पे किसकी बात हो रही है, प्रोडक्ट की बात हो रही है, और प्रोडक्ट यहाँ पे दो ही होते हैं। पहले पे अगर बात करें तो होता है Honey, पहला प्रोडक्ट इसका होता है Honey, और दूसरा अगर बात करें प्रोडक्ट तो क्या होगा, वैक्स होगा, वैक्स। तो ध्यान देने वाली बात यह है बेटा कि दो ही प्रोडक्ट होता है, एक होता है Honey, एक होता है वैक्स। अगर एग्जाम में क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछ दिया write out the importance of product या, अ, मेथड ऑफ प्रोडक्ट या फिर टाइप ऑफ प्रोडक्ट, तो दो ही प्रोडक्ट लिखेंगे, प्लस इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में जो चीजें हम लिखवाएंगे उसी को उसमें ऐड कर दीजिएगा, आपका क्वेश्चन वो भी कंप्लीट हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, अब हमारा जितना भी सेशन चलेगा इसमें यह रहेगा कि हम क्वेश्चन वाइज आप लोगों को सारा पेपर सॉल्व कराने वाले हैं, क्योंकि ये वीडियो लास्ट था इस पेपर का और इसके बाद बहुत दो तीन टॉपिक हैं, तो उस पर ज्यादा बच्चे कमेंट ना करें कि सर वो भी दीजिए। हाँ देने लायक रहेगा तो हम दे देंगे, नहीं तो टेलीग्राम पे अपने नोट्स प्रोवाइड कर देंगे, आप लोग बना लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे कि वन बाई वन टॉपिक लेके चलेंगे। जो क्वेश्चन आया हुआ है, जिस टाइप से पूछा हुआ है, जैसे हमने बाय स्टेट का तीन ठो, अ, मीन का दिया हुआ है, वो तीनों एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है बेटा। ये अयोध्या यूनिवर्सिटी में, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में, विद्यापीठ में, इन जगहों पे ये क्वेश्चन उठाया गया है, इस वजह से हमने उसको सेलेक्ट करके पढ़ाया था। बहुत से बच्चे देखते हैं, आते हैं, देखें, चले गए, उनको फर्क ही नहीं पड़ रहा है, चैनल पे कुछ भी चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं बेटा, आओ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। अगर अच्छा लगे तभी आप पढ़िए, हम जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं कि नहीं आप हमारे चैनल पे आके पढ़ाई ही करिए, लेकिन वो सारे क्वेश्चन हम रिपीटेड करा रहे हैं। अब जो हम पढ़ाने जा रहे हैं, मतलब अब से जो हमने पढ़ाना शुरू किया है, जैसे छोटे-छोटे टॉपिक का वीडियो हम डाल रहे हैं, वो सब मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम में आए हुए हैं। ये ध्यान दीजिएगा कि उसको छोड़कर निकलना नहीं है, उसका आप मैटर बनाते चलिए। और वो तो ऑलरेडी मीन हम पढ़ाए हैं, अभी मीडियन पढ़ाना है, फिर इसके बाद मोड पढ़ाना है, इसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन है, एरर है, वेरिएंस है, वो आपका बाय स्टेट कंप्लीट हो जाएगा। बहुत से बच्चे चिल्ला रहे हैं सर सेकंड पेपर पढ़ाइए, सेकंड पेपर। अरे सेकंड पेपर तो ही स्टार्ट किया है हमने, जो बाय स्टेट चल रहा है बेटा वो सेकंड पेपर का फोर्थ यूनिट हमने पढ़ाया है। दो तीन क्लास अगर हम जबरदस्त ले लें एक एक घंटे का, तो वो कम का कंप्लीट हो जाएगा। तो बाय स्टेट तो एक यूनिट जो है वो लास्ट में ऐसे भी कंप्लीट हो जाएगा, हम बीच बीच में प्रैक्टिस कराते चलेंगे। तो जस्ट इसके बाद कुछ टॉपिक हैं, हो सकता है सेकेंड पेपर उठा लें या थर्ड पेपर उठा लें, लेकिन हम वेटेज के हिसाब से उठाएंगे और उस वेटेज को देखते हुए कि कौन सा क्वेश्चन हमको देना है कि ये बच्चे अब लेके चलें और इसका क्या रोल है। तो चलते हैं हम यहाँ पे देखते हैं प्रोडक्ट, जो honey bee product है यहाँ पे होता है दो, एक होता है honey, एक होता है वैक्स। जो honey होता है, honey मीन्स जो मधुमक्खी का शहद होता है, ये शहद का बहुत बड़ा रोल होता है। इसमें केमिकल कंपोजिशन जैसे मीठे का बहुत ज्यादा वो पाया जाता है मात्रा, इसको लोग दवाओं के रूप में यूज करते हैं, प्लस ये बहुत पहले जमाने से मीठे के रूप में यूज किया जाता था। वैक्स जो है ये पॉलिश के रूप में और बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट को बनाने के लिए, उसको चमकाने के लिए, इंसुलेटर पे पॉलिश के लिए, तो कई जगहों पे यूज किया जाता है वैक्स। और यही वैक्स है जो कैंडल वैंडल के लिए भी यूज किया जाता है, मोम बनाने के लिए, ये सारी चीजें। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक पे, जो इकोनॉमिक, अब इसके अंदर ध्यान देना बेटा, economic importance of honey bee product के अंदर हेडिंग आती है economic importance of honey, bee मत करिएगा, ऑफ honey, यानी कि शहद का जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है वो हमको बताना है। तो honey is used by human, ये जो शहद है ह्यूमन के द्वारा यूज किया जाता है। हमने क्या बोला कि अगर हम बात कर रहे हैं शहद की, ये जो शहद है इसको कौन यूज कर रहा है? ह्यूमन बीइंग यूज कर रहा है। आप बियर्स को भी जानते हैं, भालू लोग भी यूज करते हैं। बियर भालू ही होता है ना, डियर नहीं ना होता, ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूजन में मत आ जाइएगा। तो ह्यूमन के साथ साथ अगर हम बात करें तो भालू का बहुत टेस्टी फूड मटेरियल होता है शहद। ये शहद को खूब सारा लेके और चले जाते हैं कहाँ, गुफाओं में रहने के लिए। जब ये हाइबरनेट करने वाले होते हैं तो शहद का पान करते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। सॉरी, आंखों में कुछ हो गया, चलिए कोई नहीं। फिर बात करते हैं human is used by, sorry, honey is used by human. जो शहद है ये किसके द्वारा ज्यादातर, ह्यूमन बीइंग इंटेलिजेंट है तो इन्हीं के द्वारा यूज किया जाता है। इन डिफरेंट वेज, यानी बहुत सारे इसके तरीके हैं यूज करने के, डिफरेंट वेज। यहाँ पे कुछ है नहीं, ये हमारा स्टाइल है, बीच में आ जाता है। Of which the most important is as food and medicine, यानी दो इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट वैल्यू हैं इस honey का। इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंस अगर हम देखें तो मानव जो अपने व्यवहार में यूज करता है इस शहद को, वो दो ही प्रकार से करता है, एक फूड के रूप में करता है, दूसरा दवाओं के रूप में करता है। तो अगर फूड की बात करें तो honey एक बहुत ही टेस्टी और न्यूट्रिटिव मटेरियल है, जिसका न्यूट्रिएंट के साथ साथ मेडिसिनल वैल्यू भी बढ़िया है। यहां देखिए, honey is highly nutritive, ये कैसा होता है, बहुत ज्यादा पोषक तत्व रखा हुआ होता है, इजीली डाइजेस्टेबल, आसानी से यह पच भी जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट पे आएगा, it contain all type of nutrient, ये सभी प्रकार के न्यूट्रिएंट को रखा होता है। एक मिनट के लिए वीडियो बंद करो।
सॉरी जरा सा प्रॉब्लम हो जाने की वजह से थोड़ा सा रोकना पड़ा बच्चा, क्योंकि भाई देखो जब हम वीडियो बनाते हैं या कोई भी वीडियो बनाता है तो कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा डिस्टर्बेंस तो होता ही है, जिसकी वजह से रोकना पड़ जाता है। नहीं तो हम लोग खुद ही चाहते हैं डेली वीडियो दें और कंटिन्यू प्रोवाइड करें, और जब हो सके क्लास हम प्रोवाइड करते रहे, क्योंकि हम कंटिन्यू एक एक दो दो घंटे, तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटे जब हम लोग कहीं क्लास में पढ़ा सकते हैं तो ये तो अपना क्लास है, यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे ऐसी कुछ सिचुएशन है, ये पर्सनली ऑफिस नहीं है जहाँ पे हम कंटिन्यू शूट कर पाए। होता है कुछ चीज़ों को डिस्टर्बेंस होता है तो रोक के जाना पड़ता है, भैया कीप क्वाइट प्लीज़, यहाँ पे हम शूटिंग चला रहे हैं, तो ऐसी अवस्थाएं बन जाती हैं, सो डिस्टर्बेंस आता है। चलिए कोई नहीं, आते हैं वीडियो पे continue. Honey is highly nutritive, easily digestible. ये ज़्यादा क्या होता है, न्यूट्रिटिव होता है और डाइजेस्टेबल होता है, आसानी से पच जाता है। It contain, ध्यान देना यहाँ पे बेटा, it contain all type, यानी इसमें लगभग सभी प्रकार के क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट होते हैं। लाइक शुगर होता है, मिनरल्स होता है, विटामिन ईटीसी, आई मीन और भी चीजें होती हैं, ठीक है। ये याद रखिएगा कि अगर इसकी बात करें all it contain all type of nutrients, यानी पोषक तत्व जो होते हैं वो, अगर आप कहोगे सर यहाँ पे ऐसे पोषक तत्व, तो आप बोले हैं कि विटामिन होता है, प्रोटीन होता है और कार्बोहाइड्रेट होता है। हाँ होता तो है, ये मिनरल्स में आपका आ गया प्रोटीन और चीजें आती हैं प्रोटीन में, और विटामिन तो है ही, और कार्बोहाइड्रेट में शुगर हो गया। तो यहाँ तीनों चीजें हैं। शुगर मतलब इसको लेने से डायरेक्ट एनर्जी, हमने एक क्वेश्चन पूछा था तो वहां पे शुगर का मतलब यही होता है, शुगर तुरंत से एनर्जी देता है। और इसके पहले जो बायो स्टेट का हम पढ़ा रहे हैं उस, उस सीरीज में क्वेश्चन का आंसर है लास्ट वाले वीडियो का 13.1। बहुत से बच्चे पूछे हैं कि सर इसका आंसर, तो हम वन बाय वन कमेंट में रिप्लाई हम सबका दे रहे हैं, कोई ऐसा नहीं जो लगा के आ रहा है मिस हम कर रहे हैं, सभी बच्चों का आंसर हम दे रहे हैं। और आपको बता दें उसका आंसर है 13.1। जो वो वीडियो नहीं देखे आई बटन पे क्लिक करें और उस वीडियो को पाएंगे, तुरंत जाएं वो क्वेश्चन सॉल्व करें, उसका आंसर 13.1 आएगा और वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। चलिए यहां पे आते हैं बेटा, type of nutrients like sugar, sugar हो गया कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स में बहुत सी चीजें आते हैं तो प्रोटीन भी हो जाएगा, विटामिन ये है आई मीन रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाएगा, और प्रोटीन है, मिनरल्स है तो बॉडी बिल्डिंग मटेरियल भी है, शुगर है यानी इंस्टेंट एनर्जी अगर आपको चाहिए।
अगर हम कोई काम कर रहे हैं, सबसे ज्यादा एनर्जी चाहिए तो कहां से लेंगे? फैट से लेंगे कि प्रोटीन से लेंगे कि कार्बोहाइड्रेट से लेंगे? अगर देखो सबसे ज्यादा हमको ऊर्जा की आवश्यकता है तब तो हम फैट लेंगे, लेकिन अभी हम चिल्ला रहे हैं और हम थक जाएंगे, इस वजह से हमको तुरंत एनर्जी चाहिए तो हम कार्बोहाइड्रेट लेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट और लॉजिकल क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। कार्बोहाइड्रेट एनर्जी का सोर्स भले ही कहा जाता है लेकिन इंस्टेंट सोर्स है। जैसे हमको अभी ऊर्जा चाहिए, हम थक गए हैं तो हम तुरंत एक ग्लास ग्लूकोज का घोल पी लेंगे, हमारे अंदर एनर्जी आ जाएगी। लेकिन हमको हर दिन कार्य करने के लिए अगर ऊर्जा चाहिए तो हमको फैट का सेवन करना पड़ेगा, क्योंकि फैट में अगर बात की जाए तो 8% पाया जाता है और यहाँ कार्बोहाइड्रेट अगर और किसी चीजों में कार्बोहाइड्रेट में जो एनर्जी की मात्रा होती है वो 4% होती है। तो 4% यहाँ एनर्जी मिल रही है, कार्बोहाइड्रेट में हमको 8% मिलती है, जबकि प्रोटीन में 5% मिलती है। तो कार्बोहाइड्रेट में तो सबसे लेस एनर्जी है, लेकिन सबसे तेज काम करती है, तुरंत काम करती है, इसलिए कार्बोहाइड्रेट एनर्जी का सोर्स बोला जाता है। जबकि फैट अगर हम लेंगे वो डाइजेस्टेबल नहीं होता, ये ध्यान दीजिएगा, जिसमें ज्यादा एनर्जी मिलती है वो जल्दी डाइजेस्ट नहीं होता है, प्रॉब्लम यही होता है, इसलिए फैट को लिया जाता है, वो दो एक दिन बाद डाइजेस्ट होकर एनर्जी के रूप में हमारे बॉडी में यूज होगा जैसा हम कार्य करेंगे। तो ये हमेशा पॉइंट याद रखिएगा कि ये तीनों चीजें अपनी अपनी जगह पे अलग-अलग वैल्यूज को रखती हैं। तो चलते हैं आगे। It is estimated, sorry next point यहां पे है बेटा, Honey may be, honey may be taken, honey may be taken by healthy, यानी जो स्वस्थ मैन है, healthy person, and those who are ill, यानी उनके द्वारा भी लिया जाता है जो बीमार है, और वह पर्सन जो स्वस्थ है वह भी ले सकते हैं। हेल्थ और Honey का एक फायदा बता दें आप लोगों को, क्योंकि लगभग वीडियो देखने वाले न्यू एज वाले हैं, यंग एज वाले हैं और लगभग शादी के लगभग जा चुके हैं किनारे, सबकी शादी नजदीक होगी। तो Honey के सेवन से क्या होता है, ये जो स्किन है ये स्मूथ, शाइनी और हमेशा क्या होता है, ग्लो करता रहता है। तो शहद का ये भी फायदा है, एक चम्मच शहद लेने से ये हमेशा एकदम ग्लो में रहेगा। अभी ये मत कहिएगा कि हमारा ग्लो कर रहा है, हमारा आजकल डमी पड़ गया है क्योंकि रात रात जागना पड़ रहा है, इसलिए डमी सा होगा, बट ग्लो तो हमारा करता है। आगे चलते हैं। It is estimated that 200 gram of honey, यह देखा जा सकता है कि 200 ग्राम जो Honey है ये प्रोवाइड करती है कितने के बराबर एनर्जी इससे मिलता है, एज मच नरिशमेंट। ये बहुत पोषक तत्व है और भी पोषक तत्वों की अपेक्षा यहां से वो एनर्जी मिल सकती है इतने ग्राम में, एज अगर हम कितना लें, 11.5 लीटर अगर हम दूध पी रहे हैं उसके बराबर हमारा 200 ग्राम Honey ही है। <clears throat> ग्यारह लीटर दूध के बराबर हमारा 200 ग्राम Honey का है पोषक तत्व। यानी चाहे हम 11 लीटर दूध पी ले, चाहे 200 ग्राम शहद ले ले, बराबर न्यूट्रिएंट मिलेगा। या फिर अगर हम बात करें डेढ़ किलोग्राम क्रीम खा लें, क्रीम या मलाई ये कह सकते हैं ना, क्रीम मलाई ये सब जो चीजें होती हैं, ये अगर हम सेवन करें या फिर 200 ग्राम हम ये खा लें, बराबर के कि 1.6 केजी क्रीम कितने के बराबर, अगर हम 200 ग्राम ये ले रहे हैं शहद, तो इतने के बराबर इतना क्रीम हमारा हो सकता है। जितना न्यूट्रिएंट इससे हम पाएंगे उतना न्यूट्रिएंट हम इससे पा सकते हैं, इक्वल होगा। तो यहां अगर हम बात करें तो एक और बचा हुआ चीज है, ये आपका मीट हो गया, आई मीन 330 ग्राम मीट है। तो अगर हम बात करें यह किसके इक्वल है, 200 ग्राम, 200 ग्राम चाहे हम शहद ले लें या फिर 11 लीटर, साढ़े ग्यारह लीटर, 11.5 लीटर अगर हम क्या ले रहे हैं, मिल्क ले ले रहे हैं, ये हो गया Honey, ये हो गया मिल्क, या फिर हम ले ले रहे हैं क्या, 1.6, 1.6 केजी क्रीम, केजी क्रीम ले ले रहे हैं, क्रीम, या फिर 330 ग्राम मीट ले ले रहे हैं। ये आप ध्यान दीजिए, इनमें से कोई भी चीज हम लें तो वो इसके इक्वल होगा, चाहे जो भी चीज लें वो इसके इक्वल होगा। तो जितनी एनर्जी हमको यहां से मिल रही है उतनी एनर्जी यहां से भी मिलती है। तो इसका अनुपात निकाल के इसको हम लेबल करके उतना ले सकते हैं। भाई दूध तो साढ़े ग्यारह लीटर नहीं ना पी सकते, आप कितना पी सकते हो, आधा लीटर या एक पाव, तो उसका एवरेज निकाल के उतना शहद लो, एक चम्मच बहुत ज्यादा हो जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम उतना यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें, 2.1 gram of honey provide six seven, I mean सड़सठ किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी। ध्यान दीजिएगा, दो दशमलव एक ग्राम, दो दशमलव एक ग्राम मतलब आप लोग जानते हो वो जो छोटी सी शीशी आती है ना Honey की, उसमें 10 ग्राम होता है, शायद होना चाहिए आसपास, होता तो दिखा देते हैं। और एक आती है इतनी छोटी सी होती है, 10 से 20 ग्राम की होती है। अब इतना जान लो कि आप उसमें अगर चम्मच में अपने निकाल रहे हो तो एक चम्मच में अप्रॉक्स आ जाना चाहिए, 2.1 ग्राम से ज्यादा ही उसमें आ जाता है। ऑफ Honey प्रोवाइड सड़सठ किलो कैलोरी ऑफ एनर्जी। अब समझ रहे हो, अगर हम लोग एक चम्मच शहद का सेवन करें तो सड़सठ किलो कैलोरी हमको एनर्जी तुरंत इंस्टेंट मिल जाए तो बड़ी अच्छी बात है ना।
तो एकदम एनर्जी का प्योर सोर्स, शुद्ध सोर्स माना जाता है, क्योंकि सबसे पहली बात ये बता दें, हमारे नेचर में नेचुरल चीजें हैं कहाँ, इम्पॉसिबल सी हो चुकी हैं अब तो। लेकिन ये अगर मिल रहा है तो यह नेचुरल है, लेकिन यह अभी अब मार्केट में नेचुरल मिलेगा कि नहीं ये श्योर नहीं है, क्योंकि डाबर का है तो पतंजलि का है तो इसका है तो उसका है, मतलब ऐसा ऐसा शहद आ गया है कि आप खा के भी पछताओगे। तो अगर शहद वो जो आते हैं ना, जंगल में रहते हैं वो लोग लाते हैं, मटका उटका में लेके आते हैं, अगर वो लोग मिल जाए ना तो बहुत प्योर शहद मिलता है बच्चा, और वो एनर्जी का प्योर सोर्स होता है और मेडिसिनल वैल्यू बहुत अच्छी होती है, बॉडी के लिए बहुत हेल्दी भी कहा जाता है। ये सोच के याद आया, हम लोग जब हॉस्टल पर रहा करते थे B.Sc 3rd year के टाइम, तो हम लोगों के साथ एक मेरा फ्रेंड था, वो दुबला पतला था, हम भी बहुत मोटे नहीं हैं। उसको किसी ने बता दिया कि शहद के सेवन से इंसान मोटा हो जाता है, तो उसने क्या किया, शहद तो लिया ही लिया, एक पूरा आधा लीटर वाला भर लिया था, उसमें काजू पिस्ता बादाम और रख दिया एक दो सप्ताह तक। उसके बाद हमको, हम बायोलॉजी से थे, वो मैथ से था, हमको बुलाया, यार ये सारी चीज़ें रखे हैं, इसको कैसे लेना चाहिए और कितना न्यूट्रिएंट कैसे मिलेगा। हम कहे हाँ कोई दिक्कत नहीं, आप लाओ डब्बा लाओ, दिखे देखे हम कहे यार मस्त एकदम भर के रखा था। हम कहे चम्मच लाओ, चम्मच लाया, काजू पिस्ता बादाम सब निकाल निकाल के चम्मच एकदम भर लिए। हमको एकदम देखो ऐसे ऐसे ले लेना है, पूरा चम्मच ऐसे फिल्ड होना चाहिए, और लेके पूरा मुंह में डाल के आराम से खा लिया। हमको एक गिलास पानी दो, पानी पी लिया। हमको ऐसे एकदम चबा के खाना, एकदम कूच कूच के, कहा ठीक है, खा के हम अपने रूम पे आ गए। तो ऐसे यूज किया जा सकता है, प्योर मिल जाएगा आप लोगों को कहीं ना कहीं। तो यहाँ पे है it is used in the preparation of candles, ये यूज किया जाता है कैंडल के प्रिपरेशन में, केक में और ब्रेड को बनाने में यूज किया जा सकता है। It can be taken at any time in any season and by person of all age even those who just born, यानी ये किसी उम्र में भी लिया जा सकता है, इसका कोई उम्र का बाउंड नहीं है कि नहीं अभी बच्चा पैदा हुआ है तो उसको मत दो और बड़े हो गए तो मत दो। आप लोगों ने सुना होगा जो बच्चा पैदा होता है उसको एक छोटी सी निप्पल जैसी आती है, उसको खाली मुंह में डाल दिया जाता है, उस निप्पल में शहद ही होता है। जो लोग होंगे आसपास बच्चों को खिलाए होंगे उनको याद होगा कि जब बच्चा पैदा होता है, न्यू बॉर्न बेबी जो होता है उसको वही शहद का निप्पल आता है, मार्केट में मिलता है, बस वह दिया जाता है, वो आराम से मुंह में डाल के उसका रस निकालते रहते हैं शहद का। ध्यान दीजिएगा, मिल जाएगा, कभी किसी से पूछना आसपास में, सब बता देंगे कि हाँ शहद उन बच्चों को दिया जाता है। It can be taken at any time in any season. समझ में आ गया बेटा? चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। यहां पे जो है मेडिसिनल वैल्यू अगर हम देख लें, मेडिसिनल वैल्यू क्या है? वीडियो लार्ज नहीं हो रहा है ना?
मेडिसिनल वैल्यू जो है, honey is antiseptic and sedative generally used in, ये जो है एक एंटीसेप्टिक है और बहुत लाभदायक है, जो आपको एक उम्मीद दर्शाता है कि नहीं आप निखार लाओगे। Then generally used in Ayurvedic, या आयुर्वेद में प्लस यूनानी सिस्टम में यूज किया जाता है इसका मेडिसिन के रूप में। नेक्स्ट पॉइंट है it is quite helpful building up, ये बहुत आराम से मदद करता है ऑफ द हीमोग्लोबिन, यानी हीमोग्लोबिन के फॉर्मेशन में, ब्लड में हीमोग्लोबिन के निर्माण में यह मदद करता है। एंड आल्सो यूज्ड एज क्या, प्रिवेट, प्रिवेंटिव एजे, प्रिवेंटिव अगेंस्ट, ध्यान देना यहाँ पे यूज्ड एज प्रिवेंटिव अगेंस्ट, किसके against, cough, cold and fever, यानी किसी को कफ, कोल्ड और फीवर है तो उसको अगर हम शहद देते रहें तो उस, उसको एक बीमारी से लड़ने की अंदर से इम्यूनिटी जग जाएगी। आई I mean mean, किसी को कोल्ड, कफ या फीवर है तब उसको शहद का सेवन करना चाहिए, जिससे वो इन बीमारियों से आसानी से लड़ सकता है। Then क्या है, ब्लड प्यूरिफायर, यानी ब्लड को शुद्ध करने में भी इसका यूज किया जाता है। It is also found that typhoid, यानी अगर हम इसको टाइफाइड के पेशेंट को दें, germs are killed by honey within 48 घंटे में। उस पेशेंट के अंदर टाइफाइड के जो जर्म्स है 48 घंटे में मर जाएँगे। जिसको ब्रांचियो न्यूमोनिया यानी सांस का प्रॉब्लम है, 4 दिन में वो ठीक हो सकता है। डिसेंट्री I mean पेचिस जिसको है, 50 घंटे उसको लग जाएँगे ठीक होने में। तो ये सारी मेडिसिनल वैल्यू है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बच्चा। और भी होते हैं, जैसे इसके अदर यूजेस में हम बात करेंगे, it is used in preparation of biscuits, यानी ये जो शहद है, शहद का यूज बिस्किट, केक, ब्रेड और क्रीम और बहुत सारी चीज़ों को बनाने में जो सॉफ्ट सी और अच्छी चीज़ें होती हैं खाने योग्य, उसमें यूज किया जाता है honey. It is used in making much amount of alcohol drinks, यानी अल्कोहलिक जो ड्रिंक होते हैं, पीने वाले ड्रिंक जो, अ, समझ सकते हो होते हैं, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। In poultry and fishing industry honey is widely used, यानी पोल्ट्री और फिशिंग इंडस्ट्री में भी इसका यूज किया जाता है न्यूट्रिएंट के रूप में, जो सफिशिएंट न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर देता है। bee वैक्स पे अब आ जाते हैं। जो दूसरा टॉपिक था, एक था honey और दूसरा था bee वैक्स। यहाँ से आप लोगों को दिख रहा होगा honey और bee वैक्स, तो यहाँ पे हम आ जाएँगे bee वैक्स की तरफ। ये जो पॉइंट है, it is very useful by product of bee, यानी कि ये बीज का बहुत यूजफुल बाई प्रोडक्ट होता है, जिससे बहुत सी चीजें बनाई जाती हैं। कीपिंग इंडस्ट्रीज, जो बीज कीपिंग इंडस्ट्रीज से बनाने वाली चीज है, प्रोडक्ट जो है वो bee वैक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। It is yellowish to greyish brown, यानी इसका जो कलर होता है ये कह सकते हैं पीला या ब्राउन टाइप का लेके होता है in colour. It is insoluble in water, ये सॉल्युबल नहीं होता जल में, जबकि ये सॉल्युबल होता है ईथर में।
यह ईथर में सॉल्युबल होता है और जल में इनसॉल्युबल होता है। चलते हैं जरा इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देख लेते हैं, ध्यान देना। ये जो है bee wax, bee wax कहाँ से मिलता है? जो मधु की ये छत आप लोग देखते हैं ना, ये छत, अगर छत को आप दबाएं तो समझ में आ जाएगा कि bee wax कहाँ है। वो छत लगभग मोम से ही पूरा भरा पड़ा रहता है। ये जो, अ, वर्कर्स होते हैं ना, ये वर्कर्स के पास वैक्स ग्लैंड होता है, इनके पास वैक्स ग्लैंड होता, होता है जिससे वैक्स को रिड्यूस करते रहते हैं और छत के रिपेयर और भी बहुत सारे फंक्शन के लिए वहां पे कार्य करते रहते हैं। तो लगभग छत जो पूरा है ये bee wax से ही बना हुआ होता है और अंदर की तरफ bee wax भरा होता है, I mean मोम, जिसको मोम बोला जाता है। इसका कलर आप देखे होंगे ब्राउन या पीला कलर का आपको दूर से भी दिखलाई देता होगा। इसको आप पानी में डाल दें अगर तो यह पानी में घुलेगा नहीं, तैरता आपको दिखलाई देगा। मोम आप देखिए डाल दीजिए पानी में घुलेगा नहीं घुलेगा, लेकिन इसको आप ईथर की एक घोल में डाल दीजिए तुरंत क्या होगा, घुल जाता है। तो यही यहाँ पे बोला गया कि ये जो bee wax है ये एक बी कीपिंग का, जो बी कीपिंग इंडस्ट्रीज होती है उसका बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट होता है bee wax. आप ये समझ लो कि यहाँ स-, मधुमक्खी के पालन में इसकी जो पूरी ये है छत है, छत से लेके पूरी इसके अंदर जो वेस्टेज से लेके जो भी चीजें हैं सब कुछ इसकी यूजफुल है, कोई फालतू चीज नहीं है। जैसे एक छत बचा था, छत में भी मोम है, मोम का यूज कर लेते हैं। एक उसके अंदर रस बचा है जो शहद है। तो ये सारी चीजें यहाँ बी, बी के पास अच्छी होती हैं, जो किसके लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए इंपॉर्टेंस रखती हैं। अब ध्यान देना इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसका क्या है, bee wax का जो मोम है, यानी कि जो मोम यहां से निकल रहा है छत से, इसका क्या इंपॉर्टेंस है। Bee wax is used in manufacture, यानी बनाने के लिए यूज किया जाता है कॉस्मेटिक्स, जो हम लोग लगभग क्रीम, अ, क्रीम हो गया, आंखों पे लगाते हैं ना, आंख में लिपस्टिक हो गया, और भी बहुत सारे मॉइस्चराइजर होते हैं वो, और बहुत सारे पेस्टेज जो हम लोग चेहरे पे लगाते हैं वहां पे इसका यूज किया जाता है। Bee wax का यूज किया जाता है, कॉस्मेटिक्स में होता है। The face cream, देखो यहाँ पे है ना फेस क्रीम, चेहरे पे लगाए जाने वाले, ये लगा लो एकदम गोरे हो जाओगे, वो लगा लो एकदम चमक जाओगे, लगा लगा के चमक जाना है। इनका जो वेस्ट मटेरियल होता है कीड़े मकोड़ों का, वही हम लोग लगा लगा के एकदम ग्लो कराते रहते हैं कि यार दो दिन में गोरे हो जाएंगे, तीन दिन में काले हो जाएंगे। हाँ यही होता ही है, करोगे क्या। फिर पेंट्स हो गया, पेंट, पेंट मतलब जो रंगाई के लिए पेंट वेंट नहीं होता है, कहीं भी कलर चढ़ाने के लिए वो पेंट भी इन्हीं से यूज किया जाता है। फिर इंसुलेटर है जो बिजली में यूज किया जाता है, इंसुलेटर्स हैं। फिर प्लास्टिक्स वर्क, जो प्लास्टिक के बहुत सारे चीज़ें होती है, टूल्स टेक्निक, ये सब भी चीज़ों में इसका यूज किया गया है। फिर पॉलिशेज हैं, पॉलिशेज मतलब फर्नीचर पे और जूते की पॉलिश, लेदर पे जो पॉलिशेज यूज किए जाते हैं वो पॉलिशेज भी इन्हीं से बनाए जाते हैं। और भी ऐसे चिपचिपे पदार्थ जो बनते हैं लगभग साइनिस वाले, वो bee वैक्स से बनते हैं। It is also used in laboratory, जो हमारे क्लास में बच्चे रहे होंगे उन सबको हमने तो यूज भी कराया है, और हमारे वीडियो में कहीं ना कहीं देखे होंगे कि हम एक bee वैक्स ट्रे लेके बैठे रहते हैं, उसमें एक्सपेरिमेंट करते हैं कुछ चीड़ फाड़, तो वही होता है जो अंदर ये पूरा स्टील का ऐसे रहता है, उसके अंदर भरा हुआ जो मोम होता है उसी को bee वैक्स कहते हैं। प्लस अभी हम बच्चों को करवा ही रहे थे विंडोज प्रिपरेशन, एग का विंडोज प्रिपरेशन, तो वहां पे जो डब्बे में से मोम निकाल के आप लोग विंडोज पे लगा नहीं रहे थे बेटा, वही है bee वैक्स। तो ये सारी चीज़ें लेबोरेटरी में भी यूज की, की जाती हैं। Thank you, ढेर सारा thank you. I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं प्लीज़ शेयर करिए, क्योंकि वीडियो लो ना होने पाए, नहीं तो लो होगा तो हम हो सकता है किसी और चीज़ पे काम करना शुरू कर दें। क्या ज़रूरत है कि हम वीडियो में इसमें अपना टाइम वेस्ट करें। सो प्लीज़ आप लोग चैनल को शेयर करते रहिए, लाइक और सब्सक्राइब जरूर दबाएं। Thank you for watching my video.